ये जो वीडियो है आज आपको हम दिखाने वाले हैं, इसमें एक बेहतरीन लघु उद्योग व्यवसाय जो हर गांव में, हर क्षेत्र में, हर शहर में लगा के अच्छा बिजनेस सेटअप कर सकते हैं, मजबूत सेटअप कर सकते हैं। चाहे किसी भी तरीके की मंदी आए मार्केट में, आप इसमें सफलता जरूर पा सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके का प्रोजेक्ट है और इसको कितने बजट में आप सेटअप कर सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मजे में होंगे। तो दोस्तों आज हम फिर से एक बार मौजूद है AHAMAD ASSOCIATES PLANT पर। यहाँ की कई सारी वीडियो आप हमारे चैनल पर देख चुके हैं और बहुत सारा प्यार लुटा रहे हैं हमारे चैनल के लिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको एक ऐसी atta chakki दिखाने जा रहे हैं जिसे आप गाँव या शहर में कहीं भी लगा सकते हैं और खुद का रोजगार शुरू कर सकते हैं। दोस्तों मैं सिर्फ आपका स्वागत करता हूँ technical Lady में। तो चलिए आप कुछ नया सीखते हैं। हेलो सर, सर आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल technical Lady में। हमारे वीडियो सर आपको बहुत ज़्यादा दर्शक पसंद कर रहे हैं और वो हमसे डिमांड कर रहे हैं कि मैम आपको नया प्लान लेकर आइए जिससे हम उस वीडियो को देख सकें और अपना नया प्लान लगा सकें। सर आप हमारे दर्शक कौन सा नया प्लान दिखाने जा रहे हैं?
सबसे पहले तो मैं आपका स्वागत करूंगा, आपकी टायर टीम का।
Thank
निरंतर AHAMAD PROJECTS की साइट पे आके नए-नए प्रोजेक्ट्स हमारे दर्शकों को दिखा रहे हैं। बहुत सारे लोगों को फायदा हुआ है, बहुत सारे लोगों ने बड़े-बड़े प्रोजेक्ट लगाए हैं, लेकिन ज़्यादातर डिमांड है जो आपके चैनल को देखने के बाद आती है वो मध्यवर्गीय प्रोजेक्ट्स चाहते हैं लोग। एक छोटी मिलिंग व्यवसाय की ज़्यादा डिमांड आपके चैनल से आती है, तो हमने आज सोचा कि आपको यहाँ बुलाएं और फिर से एक बार कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स दिखाएं जो ग्राहक कम बजट में आ, लगा सके।
जी जी।
अब वो क्या रहा है, अभी बहुत सारी गवर्नमेंट ने फाइनेंशियल स्कीम्स दे रखी हैं, बहुत सारे लोन के प्रोसेस लोगों को अलग-अलग स्कीमों में हो रहे हैं, अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग हिसाब से। तो लोग चाहते हैं कि एक चार से पाँच लाख रुपए के बजट के अंदर flour mill का बिजनेस कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये मैं आपको एक प्रोजेक्ट दिखाने के लिए यहाँ खड़ा किया है। ये 24 इंच की चक्की का सेटअप है।
जी जी।
Flour mill, rice mill, oil mill, दाल मिल, साथ में हम लोग स्पाइस मिल्स, ये सब प्रोवाइड करते हैं।
राइट।
लेकिन flour mill एक ऐसा व्यवसाय है, अगर हम चक्की की बात करें तो ये मल्टीपर्पज ग्राइंडिंग आप कर सकते हैं, इससे मसाले भी कर सकते हैं, हर तरीके का फ्लावर कर सकते हैं। तो अगर ये है आपके पास तो आप सभी चीज़ कर सकते हैं। हालांकि इसके लिए हमारे पास अलग-अलग मशीन्स भी आती हैं। तो ये मेरे पीछे जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये 24 इंच का सेटअप है, 24 इंच की चक्की है, एमरी स्टोन की चक्की होती है।
जी जी।
flour mill के लिए अगर आपको करना है तो तीन फेज में ये प्रोजेक्ट चलता है।
जी जी।
सबसे पहला फेज जो होता है वो होता है क्लीनिंग का। अगर गेहूं को साफ नहीं किए करेंगे तो बेहतर आपको क्वालिटी आटे की नहीं मिलेगी।
नहीं मिलेगी।
तो ये मशीन आपकी रूले के साथ होती है, इसमें नीचे यहाँ पे रूला लगा होता है जो आपके गेहूं को क्रश करके और बहुत ज्यादा घिसाई करके उसमें से चोकर भी सेपरेट करता है और बढ़िया क्लीनिंग देता है।
जी।
ऊपर का जो पार्ट होता है ये छान छान देता है आपका सिस्टम।
ठंडा है।
तो ये साढ़े तीन सौ के जी पर आवर छानेगा, दो हॉर्स पावर 960 आरपीएम की मोटर से ये मात्र चलता है। तो कम पावर में क्लीनिंग हो गई हमारी।
जी सर।
अब हम आगे बढ़ेंगे तो फिर जो अगला सेक्शन आता है वो ग्राइंडिंग का आता है। तो हमको चक्की से ग्राइंड करना है, तो जो क्लीन वाला गेहूं है आप उठा के चक्की में डालते हैं।
जी जी।
चक्की में डाल के आप इसको जब ग्राइंड करते हैं तो ऑटोमेटिक ये सक्शन ब्लोअर के सिस्टम के थ्रू आपका चोकर सेपरेटिंग में चला जाता है। तो ये हमारा चार बाई दो साइज का cyclone blower attached grader system है, जिसमें चोकर आपको अलग हो जाता है। तो एक बार चोकर साफ हो गया तो आटा और ज्यादा बेहतर क्वालिटी का मिलने लगता है, सफेद मिलने लगता है।
जी जी।
अब आप इसको पैक करके आगे सेल कर सकते हैं।
जी।
इसके आगे फिर हम आपको पैकिंग मशीन्स भी देते हैं। तो बहुत सारी पैकिंग मशीन्स हम लोग पास हैं, आप स्क्रीन पे नंबर्स पे कांटेक्ट करके इनकी जानकारी ले सकते हैं।
जी जी।
बट इस प्रोजेक्ट की बात करूँ तो ये आपको मात्र चार लाख रुपए में मिल जाता है। इस प्रोजेक्ट के ऊपर भी हायर कैपेसिटी में जैसे सत्ताईस इंच के प्रोजेक्ट हो गए, आप देख सकते हैं ये आपका तीस इंच का प्रोजेक्ट है।
जी जी।
तीस इंच की चक्की, उसका बड़ा साइक्लोन ग्रेडर है और फिर इसकी बड़ी क्लीनिंग मशीन आई है, मैं वो भी दिखा देता हूँ। ये डेढ़ टन पर आवर का क्लीनर है, ये डबल फैन क्लीनर है। दो बातें ध्यान रखनी होती हैं, एक तो जब हम रूले में कोई भी प्रोडक्ट डालते हैं तो उसमें मिट्टी के गुल्ले भी होते हैं, साथ में गेहूं की घिसाई भी होती है, तो चोकर में मिट्टी भी छन जाती है, तो वो चोकर फिर किसी काम का नहीं रहता है आपका, तो वो बी ग्रेड का चोकर हो जाता है।
जी जी।
अगर आपको चोकर भी बढ़िया क्वालिटी का चाहिए और मिट्टी हटी हुई चाहिए तो डबल फैन के क्लीनर लेने हैं। तो डेढ़ टन, एक टन, पाँच सौ के जी और साढ़े तीन सौ के जी तक हमारे पास ये अवेलेबल है। ये सारी हम आपको आज डीलक्स सीरीज दिखा रहे हैं मैडम। हमारे पास पिछले वीडियोस में रेगुलर सीरीज भी आपने कस्टमर्स को दिखाई है।
यस सर। जी।
डीलक्स में हम लोग बहुत अच्छी तरीके से प्रोडक्ट को बनाते हैं और साथ में इसका रिस्पॉन्स अच्छा है, प्रोडक्शन ज़्यादा है।
जी जी।
तो वही है, ये जब मैं आपको 24 इंच का प्रोजेक्ट दिखा रहा हूँ तो ये दो तरीके से चलेगा। एक तो मोटर से भी चला सकते हैं आप इस पूरे प्रोजेक्ट को, साथ में आप काउंटर शाफ्ट के सिस्टम से भी चला सकते हैं।
जी सर।
तो वो हम आपको सिस्टम यहाँ पे करके देते हैं।
जी सर, मुझे आप ये बताइए, अगर हमारे कोई व्यूअर्स इस मशीन को खरीदे तो ये कितनी जगह में लग सकती है?
अच्छा, तो अगर स्पेस की बात करें तो जैसे आप हम खड़े हुए हैं तो इतना ही जगह चाहिए।
जी जी। Yes sir. यस।
तो मैं फिट के हिसाब से आपको बता देता हूँ, ये पंद्रह फीट हमको लेंथ चाहिए होती है प्रोजेक्ट को इंस्टॉल करने के लिए और गहराई मात्र आठ फीट की चाहिए।
जी जी।
अगर पंद्रह बाई आठ का सेटअप है और हाइट हमारे पास अगर साढ़े नौ फुट तक है तो ये प्रोजेक्ट आपका लग जाएगा।
जी जी। नौ फीट।
अब थोड़ी सी बात रहती है, अगर ऑटोमेटिक आपको करना है प्रोजेक्ट को तो हमको एलिवेटर्स लगाने पड़ते हैं। आप देख सकते हैं एलिवेटर्स को, उस तरीके के एलिवेटर्स होते हैं वो आप देख सकते हैं। तो वो जो एलिवेटर्स हैं उनकी हाइट रहती है हमारे पास दस फुट तक।
जी।
तो अगर आपको 10 फीट का एलिवेटर हाइट है वहाँ पे तो आप ऑटोमेटिक भी उसको कर सकते हैं। तो हम आपको स्पेस तो मैंने आपको सारा बता ही दिया। इससे जैसे बड़े प्रोजेक्ट है तो मैक्सिमम 25 फीट में हम उसको सारा सेट करके दे देते हैं।
यस सर। मतलब लगा सकते हैं उसको।
अब अगर आपको कुछ कंस्ट्रेंट है जगहों का, मान लीजिए गहराई 10 फीट ही है आपके पास, लंबाई 10 फीट है, आप नहीं लगा सकते, तो हम आपको ये कस्टमाइज बना के भी देते हैं आपकी जगह के साइज के साथ।
यस सर। जी। सर ये जो हमारा प्लांट है बिजली खपत कितनी ले लेता है अगर हम को दस मशीन में लाना चाहे तो?
मैं बताता हूँ। अब ये डिपेंड करता है मैडम कि हम लोग इस प्रोजेक्ट में क्या-क्या चीज़ें लगा रहे हैं।
जी।
जैसे जो हमारे पीछे आप सब लोग देख रहे हैं, ये क्लीनर है, मैंने बताया है 2 हॉर्स पावर की एक मोटर से चलता है।
यस।
चक्की जो 24 इंच की है ये हम 10 हॉर्स पावर के एक मोटर से चलाते हैं, तो 12 हॉर्स पावर हो गया।
यस।
वैसे ही जब हम चोकर सेपरेटिंग का पूरा सिस्टम चलाते हैं तो उसमें 2 हॉर्स पावर की मोटर एक यहाँ लगती है और एक हॉर्स पावर की नीचे लगती है, तो 3 हॉर्स पावर ये हो गया। तो 10, 3 और 2, तो टोटल 15 हॉर्स पावर में ये पूरा प्रोजेक्ट आपका चल जाता है।
तो सर आप मुझे ये बताइए, हमारे दर्शक इस मशीन को खरीद तो लेते हैं, लेकिन वो ये चाहते हैं हमारा गेहूँ साफ हो, मतलब गेहूँ में काफी मट्टी कंकड़ी होती है, वो चाहते हैं कि हमारा गेहूँ साफ साफ हो और हमारा आटा बिल्कुल क्लीन हो, जिससे हम अच्छी खासा सेल कर सके। तो सर आप ये बताइए, आपके पास कोई ऐसा कोई उपाय है जिससे हमारे दर्शक खरीद सके?
मैं बताता हूँ, आप, आपका सवाल मैं और क्लियर कर देता हूँ। आपका मतलब ये है कि जैसे जिनके ऑलरेडी चक्कियाँ लगी हुई हैं, पुराने कई ज़माने से केवल चक्की में पीस के दे रहे थे, तो अब बहुत सारे कस्टमर जो है हमारे यहाँ जो आटा कंज्यूम करते हैं उनको शिकायत आती है कि आटे में कभी किरकिरापन है या फिर आटे में बहुत ज़्यादा सख्तपन है, सॉफ्ट नहीं बनती रोटी उनकी, तो वो वाली शिकायतें हमारे सभी भाइयों को आ रही है।
यस जी सर। चक्की में जी जी। जी जी।
आज की डेट में भारत में इतनी करोड़ों चक्कियाँ लगी हैं जहाँ पे उनके पास और उपाय नहीं है।
जी। जी।
हाथ से जैसे आप साफ कर लेते हैं, साफ करने के बाद उसको पीस के आप दे देते हैं, ये उपाय तो हम सब कर रहे हैं, लेकिन ये काफ़ी नहीं है।
पहले चलना जी।
आज की डेट पे अगर आपको आटा सफ़ेद और बेहतर चाहिए तो काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें मशीन उपलब्ध है मार्केट में जिनसे आप क्लीन कर सकते हैं।
जी जी।
वैसे ही हमारे पीछे ही है ये, जैसे रूले वाला क्लीनर ज़रूरी है।
यस। जी।
अगर आप गेहूं को जो आपका कस्टमर लेके आ रहा है उसको साफ करके उसको देते हैं, भले ही आप उससे 2 रुपये या 1 रुपये किलो के हिसाब से सफाई का पैसा ले लीजिए, लेकिन अगर उसे साफ करके देते हैं तो आपके कस्टमर को एंड प्रोडक्ट अच्छा मिलेगा। और अगर आप अपनी कुकी मिल चला रहे हैं और आप चाहते हैं कि भाई अपना पिसा हुआ आटा बेचे, तो सफाई तो एक बहुत ज़रूरी प्रक्रिया है।
बहुत जरूरी है। जी जी।
तो ये मशीन आप अलग से भी खरीद सकते हैं हम लोगों से, इसमें हमारे पास आपके बजट और कैपेसिटी के हिसाब से अवेलेबल है। जैसे 350 किलो से शुरू हो गई तो ये मेरे पास 1.5 टन, 2 टन, 4 टन तक अवेलेबल है। तो जो भी कस्टमर जितनी बड़ी है, मान लीजिए जैसे डबल चक्की लगी हुई है तो आपको कम से कम 500 किलो पर आवर का तो क्लीनर चाहिए ही चाहिए।
मतलब बजट के हिसाब से। जी जी। जी।
तो अगर सिंगल चक्की लगी है तो 350 किलो पर आवर का ले लीजिए। तो ये तो आपका रूले वाला क्लीनर हो गया जिसने आपको बेहतरीन क्लीनिंग दे दी। उसके बाद का जो प्रोसेस है, चक्की से अब माल पिस गया, तो जो भाई हमारे साफ भी बढ़िया कर रहे हैं, चक्की से पीस भी रहे हैं, फिर भी मार्केट रिजेक्ट कर रही है प्रोडक्ट को, तो फिर आप ये समझ लीजिए कि अब आपको चोकर सेपरेटर लगाना है।
जी जी। जी। चेक कर रहा है जी इस चीज़ को। जी।
तो ये हमारे पीछे देख रहे हैं, इसको आप अलग से भी खरीद सकते हैं। ये चोकर सेपरेटर हमारे पास आपको साढ़े तीन सौ किलो पर आवर से लेके चार टन कैपेसिटी तक आता है। तो ये सबसे छोटा चोकर सेपरेटर है, इसमें साइक्लोन, ब्लोअर, डस्ट कलेक्टर और चोकर सेपरेटर, ये सारी चीज़ आपको इसमें मिलेगी। तो ये अलग से भी खरीद सकते हैं, आपकी पुरानी चक्की में ये फिट भी हो जाएगा।
जी जी जी।
जैसे ये चक्की आपके पास ऑलरेडी लगी है तो हम आपका इसका सिस्टम सारा दे देते हैं जिससे आप फिटिंग कर सकते हैं।
सर अगर हमारे कोई दर्शक इस मशीन को खरीदे, क्या वो घर बैठे ऑर्डर कर सकते हैं या उनको नहीं यहाँ पे आना पड़ेगा?
मैडम, हम भारतवर्ष में तो हर स्टेट में बहुत स्ट्रांगली ये मशीन सप्लाई कर ही रहे हैं।
जी
तो हर जगह आप किसी भी स्टेट से हैं, बेझिझक आप हमारे नंबर्स पर कांटेक्ट करिए, हम आपको ट्रांसपोर्टेशन की बेस्ट सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे। इसके साथ ही अगर आपको ये मशीन्स इंडिया से बाहर चाहिए, अगर आप वीडियोस वहाँ से देख रहे हैं तो मैं बताना चाहूँगा नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका और आसपास के मिडिल ईस्ट, अफ्रीका, इन कंट्रीज में हम एक्सपोर्ट करते हैं। तो अगर आपको ये मशीन्स चाहिए हैं तो आप हमारे एक्सपोर्ट डिवीज़न पे कांटेक्ट करिए, स्क्रीन पे नंबर मिलेगा आपको एक्सपोर्ट डिवीज़न का, इस पे स्पेशली कांटेक्ट कीजिए आप, वहाँ पे आपको इसकी सारी जानकारी मिलेगी किस तरीके से ये मशीन आपके नियरेस्ट बॉर्डर तक हम पहुँचाते हैं और कैसे आप कस्टम्स का काम करा सकते हैं और ये मशीन अपने कंट्री में ले जा सकते हैं।
सर हमारे दर्शक बहुत कमेंट्स आते हैं कि मैम आप अपनी मशीन में प्राइस क्लियर नहीं करते, इसलिए आप सर क्या कहना चाहेंगे हमारे दर्शकों के लिए?
मैं बता देता हूँ, देखिए जब इंडस्ट्रियल मशीन्स हम खरीदते हैं तो हम उसको बड़े-बड़े पोस्टर्स पे रेट नहीं लिख सकते, उसका रीज़न है।
जी सर।
जैसे मैं आप ये पीछे जो आप खड़ा है, मैंने बताया ना आपको वीडियो में, ये चार लाख रुपए के अंदर हम लगा सकते हैं।
जी पूरे सेटअप जी। यस
अंदर का मतलब ये होता है, कोई कस्टमर कहता है कि इसके साथ हमें एलिवेटर चाहिए, कोई कहता है नहीं चाहिए, कोई कहता है मोटर चाहिए, कोई कहता है नहीं चाहिए, कोई कहता है मुझे क्लीनर ज़्यादा कैपेसिटी का दो जी, कोई कहता है मुझे चक्की चौबीस की नहीं सत्ताईस की दो।
यस सर नहीं चाहिए, मतलब खाली सिंगल सिंगल चाहिए। जी जी
तो कहीं ना कहीं जब तक प्रोजेक्ट फाइनल नहीं होगा हम आपको रेट नहीं दे पाएंगे।
जी जी
तो अगर आपको रेट्स जानने हैं तो कृपया करके आप स्क्रीन पे नंबर्स पे अपनी रिक्वायरमेंट लिख दीजिए कि मेरे को ये ये चीज़ें चाहिए, तभी हम आपको रेट्स प्रोवाइड कर पाएंगे। वीडियो देखते ही रेट मिल जाना कहीं का सोल्यूशन नहीं है। तो आप कृपया करके कंपनी कांटेक्ट करिए, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो विजिट करिए।
yes sir
हम लोग चाहते हैं जितने भी आप प्रोजेक्ट सारे देख रहे हैं हमारे पीछे लगे हुए हैं, इन सबके रेट हम आपको देना चाहते हैं और कहीं ना कहीं एक प्रॉपर कोटेशन के साथ देना चाहते हैं ताकि आपको सारी बातें पता लगे। तो मैडम, मैं आपके माध्यम से सभी ग्राहकों को जो भी हमारे यहाँ विजिट करना चाहते हैं, मैं उनसे ये कहूँगा रेट्स कोटेशन मंगाइए, स्क्रीन पे नंबर्स पे अपनी रिक्वायरमेंट लिखिए।
yes sir
और अगर आप बिल्कुल नए हैं इस प्रोजेक्ट में तो आप पहले डिस्कस करिए कि आपकी क्या बजट है, आप कितनी कैपेसिटी का प्रोजेक्ट लगाना चाहते हैं, तो हम आपकी मदद करेंगे, आपके बजट के हिसाब से एक प्रोजेक्ट बढ़िया सा डिजाइन करेंगे आपके लिए।
जी सर। सर मैं आपसे एक क्वेश्चन पुट करना चाहती हूँ, अगर किसी के लघु उद्योग में लोन पास हो गया हो तो उसके लिए ये मशीन खरीदनी क्या प्रोवाइड करना?
मैं बता देता हूँ मैडम, हमारे यहाँ जितने भी एमएसएमई के प्रोजेक्ट हैं, एमएसएमई की बहुत सारी स्कीम्स जैसे पीएमईजीपी है, उद्यमी योजना है, साथ में खादी की बहुत सारी योजनाएं होती है, उनमें लोगों के बहुत सारे लोन्स अप्रूव होते हैं।
जी यस सर जी सर
अप्रूवल के बाद प्रोसेस ये होता है कि उनको फिर मैन्युफैक्चरर ढूंढना पड़ता है जो वो मशीन्स बनाते हैं।
जी सर।
तो इस ज़रिए से कस्टमर हमसे कनेक्ट हो सकता है। अगर वो flour mill लगाना चाहता है, जिस बारे में ये पूरा वीडियो है, जैसे मान लीजिए यही flour mill लगाना चाहता है, तो इस flour mill की सबसे पहले तो कोटेशन मंगवाइए।
जी जी।
आप हमारे नंबर्स पे कांटेक्ट करिए, वो कोटेशन आपको बैंक में सबमिट करनी पड़ेगी, बैंक आपको अप्रूव करेगी।
यस सर।
अप्रूवल के बाद आपका लोन जब सैंक्शन होता है तब आपका पेमेंट हमारे पास आता है, हम आपकी ऑर्डर पे मशीन रेडी करके देते हैं।
रेडी हो जाएगी जी।
तो ये प्रोसेस बहुत आसान है। हालांकि मैं चाहता हूं कि हर कस्टमर जो भी ये वीडियो देख रहा है यहाँ विजिट जरूर करे। एक बार सामने से हम जब मशीन देख लेते हैं तो हमको उनकी क्वालिटी, ड्यूरेबिलिटी, लाइफ का अंदाजा होता है।
Yes sir.
कंपैरिजन में भी आसान होता है कि कौन क्या चीज़ दे रहा है। तो हम यही चाहेंगे कि हमारे ये जितने भी प्रोजेक्ट्स हमने अपनी साइट में आप कस्टमर्स के लिए डिस्प्ले कर रखे हैं, इनको आके देखिए, देख के इनका अपने बजट के हिसाब से आप इनका सिलेक्शन करिए और एक बेहतरीन लघु उद्योग flour mill व्यवसाय लगाइए।
सर अगर हम आपको दर्शक इस मशीन को खरीदे तो आप कितने दिनों में डिस्पैच करा सकते हैं?
मैडम, हम लोगों का कम से कम 45 दिन का समय रहता है मशीन को तैयार करने का। अगर कोई ऐसी चीज़ है जो बहुत रेगुलरली हमारे पास अवेलेबल रहती है तो, तो हम within seven to ten days deliver कर देते हैं।
यस।
अदरवाइज कम से कम 45 दिन का सब्र रखे कस्टमर ऑर्डर करने के बाद।
जी जी।
और आप मन चाहे प्रोजेक्ट को बिल्कुल फ्रेशली बनवाना चाहते हैं तो इतना टाइम हमें कम से कम लगता है।
यस।
बाकी आपके अगर कोई सवाल हो इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड, या तो आप यूट्यूब के इसी वीडियो पे कमेंट भी कर सकते हैं, साथ में हमारे नंबर्स पे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करके पूछ भी सकते हैं। धन्यवाद।
तो दोस्तों इस वीडियो आपको कैसे ली आप हमें कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप इस मशीन में कोई जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं नीचे दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। साथ ही हमारे वीडियो अपने दोस्तों पर शेयर करना ना भूलें, क्योंकि आपका एक शेयर ही किसी लाइफ बदल सकता है। आपका बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।